अच्छा, एक बार ना हम फिर से रिपीट कर रहे हैं सारा का सारा बात को। बात क्या की है, हम लोग पढ़ रहे हैं Lala Har Dayal के बारे में। Lala Har Dayal, Lala Har Dayal दिल्ली में इनका जन्म हुआ था। ये कायस्थ फैमिली से थे, हिंदू कायस्थ फैमिली से। पढ़ने में काफ़ी ब्राइट स्टूडेंट थे। तो जब पंजाब यूनिवर्सिटी से पढ़े तो उसी टाइम में पंजाब यूनिवर्सिटी में मोहम्मद इकबाल भी इनके टीचर थे। तो आप लोगों को पता है मोहम्मद इकबाल के बारे में कुछ जानते हैं आप लोग? हाँ पूजा बोलिए।
सर ये द्विराष्ट्र सिद्धांत यही दिए थे मोहम्मद इकबाल।
और कुछ जानती है? सही बोल रही है। और कुछ जानती है?
नो।
अच्छा ठीक है। He is famous poet who wrote सारे जहां से अच्छा हिंदोसिता हमारा, हम बुलबुले हैं उसकी ये गुलशिता हमारा। तो ये जो है ये मोहम्मद इकबाल का ही लिखा हुआ है, सारे जहां से अच्छा। ठीक है, तो खैर, तो मोहम्मद इकबाल इनके टीचर थे और इनको स्कॉलरशिप मिला ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में जाने के लिए। बाकी इंडियंस जो थे मैक्सिमम वहाँ पर श्यामजी कृष्ण वर्मा का फेलोशिप से पढ़ रहे थे और ये ब्रिटिश सरकार का स्कॉलरशिप से पढ़ रहे थे। इनकी वाइफ वहाँ पर श्यामजी कृष्ण वर्मा का फेलोशिप से पढ़ रही थी। ये इंडिया इंडिया हाउस जाते ही रहते थे और ये आईसीएस का तैयारी कर रहे थे, लेकिन बीच में ही इनको ये फील होने लगा कि ब्रिटिश सरकार से हम स्कॉलरशिप भी नहीं ले सकते क्योंकि हम उसके विरोधी हैं और आईसीएस भी नहीं कर सकते, इनके नौकर नहीं बनेंगे। और ये फेलो अपना स्कॉलरशिप वापस किए और आईसीएस के एग्जाम दिए ही नहीं और वापस लौट आए। यहाँ पर बात किए, यहाँ पर बड़ा फियरी राइटिंग शुरू हुआ, आग आग उगलना शुरू किए। इनके राइटिंग्स को सरकार बैन करा दी। लाला लाजपत राय एडवाइस दिए कि चल जाओ यूरोप। यूरोप चले गए और यूरोप में जाने के बाद पेरिस पहुंचे और पेरिस में भिकाजी कामा के हेल्प से वो वंदे मातरम पब्लिश करना शुरू किए। यहाँ से उनका मूवमेंट होता है अल्जीरिया। अल्जीरिया फ्रेंच कॉलोनी था और मा, मार्टिनिक ये वेस्ट इंडीज का एक आइलैंड है, ये भी फ्रेंच कॉलोनी था। यहाँ पर वो गए और यहाँ पर वो एक साधु का जीवन व्यतीत करने लगे। तो सब मतलब बिल्कुल दुनिया से कट गए, मतलब यहाँ पे एक चेंज होता है, नहीं तो फिर ये साधु मतलब दुनिया के नज़रों में नहीं आते, जैसा इनका जीवन शुरू मेडिटेशन और बिल्कुल सिंपल लाइफ। तो वहां पर एक आर्य समाजी पहुंचा। आर्य समाज से पहले भी इन्फ्लुएंस थे, उसका नाम था भाई परमानंद। अगर आप लोग को याद नहीं है तो बता दें कि गदर मूवमेंट में इस आदमी का नाम आया है भाई परमानंद। देखिए नाम तो आपको याद करना ही पड़ेगा, भाई परमानंद। तो ये भाई परमानंद उनसे मिला, मिल करके बात हुआ कि हम लोग एक नया रिलीजन बनाएंगे जो बुद्धिज्म के जैसा होगा, एक नास्तिक धर्म होगा, वो उसमें अंतर्राष्ट्रीय सिद्धांत होंगे, नैतिक आचरण पर बल दिया जाएगा और ये सब बातें होंगी उस धर्म। इस पर डिस्कशन हुआ। कहते हैं कि भाई परमानंद का, का कहना था कि सारे के सारे धर्म जो है वो एक धोखा है, तो आप क्या एक और नया धोखा क्रिएट करेंगे? तो बात हुआ कि नहीं, हम लोग यूएस जाएंगे और यूएस में जा करके कुछ प्रचार करेंगे। तो वो फाइनली जो गए वो यूएस से गए, यूएस से गए, हम बता ही दिए कि he was intellectual और वहाँ पर स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में वो टीचर का काम इनको मिल गया। अब ये यहाँ पर ट्रेड यूनियन से भी रिलेटेड रहे और इनका जो फिलोसॉफी था that is called anarchism. किसी को पता है क्या कि ये एनार्किज्म क्या होता है? What is anarchism?
Sir अराजकता ना, वही जो हिंदी में बोलते हैं।
हाँ हाँ, लेकिन इसको एक्सप्लेन करेगी तब, हिंदी तो सही बोल रही है, but anarchism is a philosophy. तो ये फिलोसॉफी के बारे में किसी को पता है कि ये फिलोसॉफी क्या अराजकता? ठीक है, that is correct.
मतलब जैसा चाहेंगे वैसे ही चलाएंगे, मतलब उस टाइप का कुछ।
थोड़ा थोड़ा मॉडिफिकेशन का जरूरत है। और कोई कुछ बोलेगा? हम्म, अच्छा ममता बोलिए।
सर जिसकी लाठी उसकी भैंस।
अच्छा, एनार्किज्म का बहुत मीनिंग हो सकता है। एनार्किज्म वैसे तो बोलते हैं एनार्की मतलब कोई राजा नहीं है, थोड़ा सा सुन लीजिएगा ध्यान से। Anarchy is a very common word, इसका मतलब हो गया कि कोई राजा नहीं है, वैसे स्टेट को तो एनार्की। वैसे बोलते हैं कि बड़ी मछली छोटी मछली खा जाती है, जिसकी लाठी उसकी भैंस हो, मत्स्य न्याय, कई सारे वर्ड यूज होते हैं जहां पर कि there is no king to control. But anarchism is a philosophy in another scale. Anarchist जो होते हैं वो बोलते हैं कि समाज को ध्यान से समझ लीजिएगा, एनार्किस्ट अगर इंटेलेक्चुअल्स बोलते हैं एनार्किज्म के बारे में तो बोलते हैं समाज को राजाओं की कोई जरूरत नहीं है, राजा होने ही नहीं चाहिए, सरकारों की तो कोई जरूरत ही नहीं है, लोग खुद ही कर लेंगे अपना काम, सरकार का क्या जरूरत है। That is anarchism. ये बॉर्डर का क्या जरूरत है, ये वीसा पासपोर्ट कोई जरूरत नहीं है, मनी करेंसी रा, राजा सरकार चलाएगी, ना ना हम लोग अपना काम कर लेंगे। तो ये this is anarchism, it is a philosophy. आप लोग को बताए कि अगला बार आ रहा है Current Affairs में, जो बिटकॉइन है वो बिटकॉइन जो लोग क्रिएट किए दे दे वर अनार्किस्ट। अब ये नहीं कि मार्केट वाले, मार्केट वाले भी अनार्किस्ट होते हैं, that is correct, क्योंकि वो एनार्की फैलाना चाहते हैं कि राजा जैसे लोगों को महसूस हो कि राजा नहीं है, that is another scale, वो अलग बात है। लेकिन अगर फिलोसोफर बोलता है कि I am anarchist, तो वो बोलता है कि राजा का क्या जरूरत है। तो ये जो बिटकॉइन बनाने वाले लोग हैं उन लोगों का फिलोसफी यही था कि राजा का क्या जरूरत है, करेंसी तो हम ऐसा बना देंगे कि लोग खुद ही करेंसी बनाएंगे और खुद ही उसे ट्रेडिंग करेंगे। तो वो जो बिटकॉइन इसी फिलोसफी में बना था, बट स्टिल उसमें भी राजा घुस ही गए। तो anyway he was an anarchist. बहुत सारी बातें ऐसी होती है ना कि कुछ बातें ऐसी होती है फिलोसफी कि आ, हर आदमी का जो मेंटल लेवल होता है वो एक लेवल होता है जिसको कंप्रीहेंड कर सकता है। तो बहुत कुछ होते हैं जो आ, जो किस चीज़ को कंप्रीहेंड करना आप लोगों के बस का बात नहीं है, हो सकता है कुछ चीज़ कंप्रीहेंड करना मेरे भी बस का बात नहीं हो। तो इंटेलेक्चुअल्स जब बोलते हैं तो वो मतलब आप कोशिश करना चाहिए, और नहीं अगर समझ में आ रहा तो डिसीजन लेने की जरूरत नहीं। आप समझिए कि एक अनार्किज्म एक फिलोसफी है जिसमें कि वो बोलते हैं, अभी इसको हम बता दे रहे हैं, ऐसे कई सारे फिलोसफी आएंगे। तो वो जो बोलते हैं कि राजा का जरूरत है, तो he was an anarchist. खैर इसके अलावा यूनियन ट्रेड यूनियन मूवमेंट में भी रहे, कम्युनिस्ट विचारधारा के भी रहे, और गदर पार्टी का नाम हम लोग बता ही दिए। गदर पार्टी हरदयाल को फाइनली आप लोग को याद होगा कि जब हम इसका बता रहे थे कि गदर पार्टी का मूवमेंट क्यों खराब हो गया, तो हरदयाल का बात उठा था कि हरदयाल, अच्छा आप लोग बता सकते हैं क्या कि हरदयाल फिर यूएसए से कहाँ गए, आप लोग को याद है क्या? यूएसए में बना तो दिए पार्टी, फिर क्या हुआ हरदयाल का? हम लोग पढ़े हैं इसलिए पूछ रहे हैं। यूएसए में गए, गदर पार्टी बनाया, that is correct, फिर क्या हुआ इनका? अच्छा आप बता रहे। इसके बाद आप लोग को याद होगा कि यूएस गवर्नमेंट इनको आ, हम उससे पढ़े थे कि एग्जाइल्ड, भागना पड़ा वहां से उनको। एक्चुअली यूएस गवर्नमेंट गिरफ्तार कर ली थी। ब्रिटिश गवर्नमेंट चाह रही थी कि हरदयाल को हमें सौंप दिया जाए। केस चला, केस में इनको बेल मिला, बेल मिला तो बेल के दौरान ये भाग गए। आप लोग को याद होगा कि बेल के दौरान ऐसे ही एक आदमी और भाग गया था कि यूएस में बेल लिया और बेल लेने के बाद भाग गया। अच्छा भूले हैं आप लोग तो बेल, अच्छा पूजा बोलिए।
Sir M N Roy.
M N Roy भी बेल के बाद, अच्छा बता सकती हैं कि एम एन रॉय बेल के बाद कहाँ भागे?
सर ये वहां गए थे सर, ये ताशकंद।
नहीं, अच्छा कोई और बता देगा इसको शायद। बेल लेने के बाद कहाँ गए थे? सबके लिए क्वेश्चन खुला हुआ है। N M Roy, M N Roy.
अच्छा नहीं याद आ रहा है, आप लोग को याद दिला दे रहे हैं। He went to Mexico, Mexico गए, वहां पर एक कम्युनिस्ट पार्टी भी बनाए, बाद में फिर गए वो ताशकंद, वो तो बाद की बात है। खैर, तो ये भागे और ये भाग करके गए स्विट्जरलैंड, और स्विट्जरलैंड टू जर्मनी। जर्मनी में आपको याद होगा कि वहाँ बर्लिन कमेटी बनी थी, उसमें भी ये थे। तो बर्लिन कमेटी में थे, काम क्या था, ये सब रिवेलियन को फैलाना। तो ये कहानी हम लोग को पता है कि वो यूएसए में क्या किए, गदर बनाया, गदर बनाने के बाद बर्लिन आए, बर्लिन में फिर ये बर्लिन पार्टी जो थी वो बर्लिन पार्टी के साथ एसोसिएट हुए। तो बर्लिन पार्टी आ, किस प्लान के तहत बनाई गई थी? बर्लिन पार्टी जो थी it was made out of Zimmermann plan. तो जिमरमैन प्लान बर्लिन पार्टी बनी थी। ये जो बर्लिन पार्टी बनी थी, बर्लिन पार्टी का काम था कि ब्रिटिश जो कॉलोनीज है उन कॉलोनीज में आ, में रिबेलियन फैलाना, ठीक है। तो ये इस तरह से खैर हुआ क्या, फाइनली हुआ कि रिबेलियन तो फेल हो गया। और इसके बाद ये हरदयाल वापस लौटे यूएसए। यूएसए आने के बाद ये धीरे धीरे करके अब ये एनार्किस्ट नहीं रहे और ये जो ब्रिटिश लोगों के एडमायरर हो गए। और इनका ये भी मानना था कि अगर छोटी छोटी कंट्रियां आज़ादी नहीं ले पाती हैं तो जर्मनी या जापान के अधीन रहने से बेहतर ब्रिटेन के अधीन रहना है। ये इनका क्लियर व्यू था। तो हाँ, खैर एनीवे, फिर वापस एक बार लंदन लौटे थे, वहाँ पर डॉक्टरेट का डिग्री लिए, वापस पहुँचे यूएसए और वहाँ जाकर एक बुक भी लिखे, forty months in Germany and Turkey, वही वर्ल्ड वार के दौरान। और हरदयाल का जो डेथ हुआ वो फिलाडेल्फिया में हुआ, यूएस में, वहाँ पर एक लेक्चर टूर पे थे। तो वैसे इनको इसमें हम लिखे नहीं हैं, इनको फिल, फिलाडेल्फिया का संत भी कहते हैं। एक बार क्वेश्चन भी आ चुका है, तो फिलाडेल्फिया का संत भी बोलते हैं इनको। तो ध्यान रखिएगा, बायोग्राफी से कुछ कुछ आइडिया लगेगा। तो चलिए ये तो बात हम बता दिए। एक दो बात और बता देना चाह रहे हैं, बीपीएससी के एग्जाम भी है तो बाई चांस कहीं कोई क्वेश्चन लड़ ही जाए तो एक छोटा सा था, आप लोग को याद आ रहा है क्या सिल्क लेटर कॉन्स्पिरेसी? किसी को याद आ रहा है सिल्क लेटर कॉन्स्पिरेसी?
तो सऊदी अरेबिया का कुछ था।
सिल्क लेटर कॉन्स्पिरेसी हम लोग जब देवबंद मूवमेंट पढ़ रहे थे ना तो उस समय पढ़े थे सिल्क लेटर कॉन्स्पिरेसी, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। जब इंडो जर्मन प्लॉट बन रहा था ना जिस समय में, देखिए बात यह है ना कि ब्रिटिश सरकार का जब प्रॉब्लम में थी तो बहुत लोग कोशिश कर रहे थे कि मौका का फायदा उठा लिया जाए। इसमें गदराइट्स भी थे, रासबिहारी बोस भी थे, सचिन सन्याल भी थे, बाघा जतिन भी थे, और जो बर्लिन कमेटी बनाने वाले थे तो तारकनाथ दास भी थे, कई सारे लोग थे, Lala Har Dayal भी खुद भी थे। तो ये सारे के सारे लोग जो थे, ये लोग चाह रहे थे कि इस इस समय में इन लोगों को उखाड़ फेंका जाए। वीरेंद्रनाथ वीरेंद्रनाथ बनर्जी भी थे, कई सारे नाम हैं, तो उखाड़ फेंका जाए, तो उखाड़ फेंका जाए। तो इसमें जो देवबंद ग्रुप था, वो देवबंद देवबंद ग्रुप भी इसी चक्कर में पड़ा हुआ था कि जर्मनी से हेल्प लेकर के, तुर्की से हेल्प लेकर के, अफगानिस्तान से हेल्प लेकर के और ब्रिटिश सरकार के खिलाफ में मोर्चा संभाला जाए। तो ये देवबंद मूवमेंट वाले लोग थे लोग, ये लोग चाहते थे कि पैन इस्लामिक इंसरक्शन हो, सारे दुनिया के जो मुस्लिम्स हैं वो ब्रिटेन के खिलाफ में विद्रोह कर दे, और इसके लिए वो तुर्की, जर्मनी और अफगानिस्तान से चाह रहे थे हेल्प लेना। हुआ क्या कि एक उबैदुल्ला सिंधी थे, ये एक लेटर जो है वो लेटर भेजे थे ईरान के लीडर मोहम्मद अल हसन को। ये जो लेटर भेजा गया था, ये लेटर एक सिल्क ये में था, एक रेशम का कपड़ा में था, पर लिखा हुआ था। तो रेशम का कपड़ा पर लिखा हुआ लेटर था, और इस लेटर में कैसे ब्रिटिश सरकार के खिलाफ में कोऑर्डिनेट करके लड़ाई करेंगे, पर्सिया का रूलर को एक देवबंद लीडर उबैदुल्लाह सिंधी ये लेटर भेजा था। रिपीट कर रहे हैं, उबैदुल्लाह सिंधी देवबंद लेटर, पर्सिया का रूलर को एक लेटर भेजा है सिल्क आ, एक सिल्क क्लोथ में। तो ये जो था ये लेटर ही पकड़ा गया। तो इस लेटर के नाम पर इसका है silk letter conspiracy. Deoband movement में आप जब हम बायोग्राफीज पढ़ा रहे थे तो उसमें ये आया हुआ है। तो ये है रे, रेशमी रुमाल षड्यंत्र के नाम से भी इसको जानते हैं। तो ये भी हम लोग कवर कर दिए। तो कुछ छोटा छोटा छूट ही जाता है, तो वो सोचे थे कि आज जब मिलेंगे तो कर देंगे वाला काम, तो ये भी काम हम लोग कर लिए। अब अगला मुद्दा ये है कि एक नाम और लेना चाह रहे हैं, आप लोग को याद होगा कि किसको इंडिया भेजा गया था इस विद्रोह को कोऑर्डिनेट करने के लिए गदराइट्स लोग इंडिया किसी को भेजे थे कि चाहिए आप इंडिया में जो रास बिहारी बोस जो कर रहे हैं और उनके साथ मिल करके और विद्रोह करवाइए, याद है क्या? हाँ पूजा बोलिए।
सर करतार सिंह सराभा।
हाँ करतार सिंह सराभा सही है। तो करतार सिंह सराभा का एक बात उठेगा कि करतार सिंह सराभा का क्या हुआ, तो करतार सिंह सराभा जो है और रघु रघुबर दयाल भी एक नाम है, है ना। तो करतार सिंह सराभा जो थे वो उनको फांसी का सजा हुआ, करतार सिंह सराभा को पकड़े गए। और क्या बात जो छूट गया है, छूट गया है बात ये कि आ, आप लोग को याद होगा आ, सोहन सिंह भाखना, कुछ कोई बोलेगा कौन बोल रहा है सोहन सिंह भाखना के बारे में? हाँ देव बोलिए।
तो फर्स्ट प्रेसिडेंट थे ना?
हाँ, first president of Ghadar party, that is correct. तो ये सोहन सिंह भाखना, तो ये भी एक क्वेश्चन उठ सकता है, सोहन सिंह भाखना का क्या हुआ? सोहन सिंह भाखना इंडिया आए, सोहन सिंह भाखना इंडिया आए, पकड़े गए, पकड़े गए और इनको फांसी का सजा दिया गया। लेकिन मोतीलाल नेहरू वकील थे और फांसी का होने के कुछ घंटे पहले ही इनका जो सेंटेंस था वो कम्यूट हो गया, कम्यूट होकर के सेलुलर जेल गए। तो सेलुलर जेल गए, वहाँ पर भूख हड़ताल किए, कुछ मुद्दे थे। फिर वो वापस आए तो लाहौर जेल में उनको रखा गया। लाहौर जेल में वो भगत सिंह जब कैद थे तो ये भी कैद थे। तो फाइनली उनको 45 में रिलीज किया गया और बाद में फिर 47 के बाद जब देश आज़ाद हो गया तो सोहन सिंह भाकना को खुशी नहीं हुआ। वो कम्युनिस्ट मेंटेलिटी के थे जहाँ पर सारे के सारे इक्वल होंगे, तो उनका कहना था कि ये आज़ादी तो हम लोग मांगे नहीं थे, तो कम्युनिस्ट मूवमेंट की तरफ में चले गए। और फाइनली हमारी जो आज़ाद सरकार है वो आज़ाद सरकार भी उनको दो बार गिरफ्तार की, फोर्टी, एक तो 48 में ही गिरफ्तार कर ली, उसके बाद भी एक बार गिरफ्तार की। तो कहते हैं कि उनका कहना था कि अंग्रेजी सरकार तो हमें न झुका सकी, बट देसी सरकार ने हमारी कमर तोड़ दी। तो ये थे आ, सोहन सिंह भाखना। ये जो हमारे लोग यहाँ पर अभी आंदोलन कर रहे हैं पंजाब वाले, हो सकता है चार या पाँच तारीख को उनका भी बर्थडे है, तो उस वो न्यूज बनेगा, हमको उम्मीद है कि बनेगा न्यूज एक बार। तो ये सोहन सिंह भाखना कहानी भी बता दी है और, कर, और करतार सिंह सराभा का भी कहानी बता दी है। तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो है ये हम लोग कंप्लीट किए हैं। एक जो वो पर्सन था गुरजीत सिंह जो कामागाटा मारू लेके गया था वो गांधीयन हो गया, गांधी जी का इन्फ्लुएंस में आ गया। तो करीब करीब हम लोग कंप्लीट कर दिए। तो ये खैर चैप्टर को और नहीं छुएंगे, ये कंप्लीट है। हम हिंदी नोट्स जो है इसका और आज जो पढ़ा है ये हम अभी तुरंत नहीं दे पाएंगे, तो आप लोग को थोड़ा वेट करना पड़ेगा इसके लिए। और एक पेज का नोट्स है, तो फिलहाल हम ये हर, Lala Har Dayal का भेज दे रहे हैं आप लोगों को। और क्लासेज जो है आप लोग आइए उधर से बीपीएससी दे के, तो ट्यूसडे से देखते हैं। अभी क्योंकि सरकार अभी भी हमको लगा था कि अनाउंसमेंट हो जाएगा, अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। फोर्थ में अब पॉसिबिलिटी नहीं लग रहा कि फोर्थ को शुरू होगा, बट स्टिल हम उम्मीद कर सकते हैं कि फिफ्टीन सिक्सटीन से जरूर शुरू हो जाएगा क्लास। तो उस बीच में अब हिस्ट्री और नहीं करेंगे, अब क्लास में ही करेंगे क्योंकि खुलना तो है ही। करंट अफेयर्स नहीं रोक सकते हैं तो करंट अफेयर्स चलेगा, हम भी लेंगे और थोड़ा बहुत अभी ममता भी क्लास लेगी करंट अफेयर्स का, आ, क्योंकि हम थोड़ा अभी थोड़ा बिजी भी रहेंगे कुछ दिनों तक, लेंगे क्लास। तो आप लोग आइए ट्यूसडे को, आप लोग का करंट अफेयर शुरू करते हैं और हो सकता है पहला क्लास ममता ही ले और उसके बाद हम एक दो क्लास के बाद फिर हम भी पकड़ेंगे क्लास को। तो ठीक है, आप लोग एग्जाम दीजिए। किसी कुछ पूछना है? नहीं पूछना है, ठीक है। तो ऑल द बेस्ट एग्जाम के लिए आप लोगों का। क्लोज करें class?
Thank you sir.
Thank you sir.
Thank you sir.
ठीक है, क्लोज कर रहे हैं।